हेलो बच्चों आई होप एकदम सब बढ़िया होंगे, बिल्कुल मज़े से होंगे। अब जल्दी से हम एक फ़र्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। इस क्वेश्चन में वो बोल रहे हैं the main function of the lacteals of the intestine. ये क्या गिवन है? Lacteals. Lacteals of the intestine ये किस चीज़ की एब्जॉर्प्शन में हमारे को हेल्प करता है? तो जी देखो, सबसे पहले तो जो लैक्टियल्स होते हैं ना, ये हमारे पास लिम्फेटिक कैपिलरीज होती हैं। लिम्फेटिक कैपिलरीज होती हैं। अच्छा मुझे ये बताओ कैपिलरीज क्या होती हैं? कैपिलरीज हमारे पास बहुत पतली पतली फाइन कैपिलरीज है, बहुत पतली पतली जैसे ट्यूब्स होती है ना, बहुत पतली पतली हमारे तरह से, एक तरह से बहुत पतली पतली कैपिलरीज हमारे पास प्रेजेंट होती हैं। तो इनका कलर जो होता है ना, वो हमारा मिल्की वाइट होता है। इनका कलर क्या होता है? मिल्की वाइट, क्योंकि हमारे पास लिम्फ लिम्फ के अंदर प्रेजेंट है, लिम्फेटिक कैपिलरीज है, तो लिम्फ का पार्ट बना रही है ये। तो अगर अब हम इसमें बात करें, ये किस चीज़ की एब्जॉर्प्शन में हमारे को हेल्प करती हैं? एब्जॉर्प्शन में ही हेल्प करती हैं इंटेस्टाइन में। हमारे को पता है जो हमारी ज़्यादातर इंटेस्टाइन, कौन से इंटेस्टाइन? स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन होती है। तो ज़्यादातर हमारी जो एब्जॉर्प्शन हो रही है वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर हो रही है। स्मॉल इंटेस्टाइन में भी एब्जॉर्प्शन कराने में हेल्प कौन कर रहा है? विलाई हेल्प कर रहा है, बिल्कुल। तो यहाँ पे जो हमारे लैक्टियल्स हैं, ये भी हमारे पास एक फाइन लिम्फेटिक कैपिलरीज होती हैं जो एब्जॉर्प्शन करवाती हैं फैट्स का। किसका? फैट्स का। क्या प्रॉपरली फैट्स का? नहीं, जो फैट्स हमारे पास डाइजेस्ट हो जाते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल में। जो फैट्स हमारे डाइजेस्ट होते हैं वो कन्वर्ट होते हैं फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल में। फिर वही डाइजेस्टेड फैट कहाँ जा रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन प्रेजेंट है हमारे पास? लिम्फेटिक कैपिलरीज। कौन से लिम्फेटिक कैपिलरीज? लैक्टियल्स। वही लैक्टियल्स हमारे को अल्टीमेटली किस में एब्जॉर्प्शन में हेल्प करवा रहे हैं? फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल। तो डायरेक्टली इसका ऑप्शन डी ही हमारा आंसर है।